You Tube से लेकर फेसबुक तक आपने सोशल मीडिया पर ऐसे कई वीडियोस देखे होंगे जिसमें एक व्यक्ति हाथ में माइक लिए, गले में प्रेस का आई कार्ड पहने पत्रकारिता करने का दावा करता दिखाई देता है। इन वीडियो में दिखने वाले लोग प्रशासन से सवाल करते दिखते हैं, सरकारी स्कूल के शिक्षकों से भी और कभी-कभी लोकल क्राइम में पीड़ितों से। जब हमें ऐसे वीडियोस दिखे तो हमने इन पर एक रिपोर्ट करने का सोचा। इस तरह के हैरान करने वाले वीडियो हमें ज़्यादातर बिहार से दिखे, जहां एक व्यक्ति सवाल करने के नाम पर अपने कपड़े उतारता है तो एक सरकारी स्कूल में घुसकर शिक्षकों से सवाल करता है। अपनी इस रिपोर्ट के लिए हमने तीन दिन बिहार में बिताए, जिसमें हमने ऐसे ही कुछ YouTuber से बात की जो सनसनीखेज वीडियो भी बनाते हैं और इन वीडियो से होने वाली कमाई का कुछ हिस्सा लोगों की मदद में लगाते हैं। सबसे पहले हम मिले बिहार में सन ऑफ बिहार नाम से मशहूर मनीष कश्यप से, जिनसे मिलना वाकई में आसान नहीं था। कई फोन कॉल्स और कई मैसेजेस के बाद हम उनसे मिल पाए। इनसे मिलने के लिए हमने लगभग छः सात घंटे का इंतजार किया। तीस से चालीस मिनट की मुलाकात में ज्यादातर समय मनीष अपना काम ही कर रहे थे। वे एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे और उनकी गाड़ी में बैठकर ही हमने उनका इंटरव्यू किया। मनीष इस बीच कार सर्विस सेंटर में भी गए, जहां उन्होंने अपनी गाड़ी सर्विस होने के लिए दी थी। सर्विस सेंटर का मालिक उन्हें एकदम सेलिब्रिटी की तरह ट्रीट कर रहा था। मनीष ने उस व्यक्ति के साथ एक वीडियो भी बनाया और अपने YouTube चैनल पर डाल दिया, जहां उनके पांच मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। अपने सवालों की बात करें तो कुछ सवाल उन्होंने अपनी बातों में ही घुमा दिए, लेकिन कई सवालों के जवाब भी दिए। लोगों का मिलने वाला प्यार किसी तरह कभी-कभी ओवरवेलमिंग हो जाता है, उन्होंने बताया। उन्होंने सरकार से उन्हें सुरक्षा दिए जाने का भी जिक्र किया, लेकिन अपनी कमाई पर कुछ साफ नहीं कहा। मनीष की वीडियोस में वो गुस्सैल अंदाज में सवाल करते दिखाई देते हैं। सोशल मीडिया पर उनका एक रील बहुत वायरल हुआ, जिसमें वो कई बार कहते दिखते हैं कि अगर माँ बाप नहीं मानते हैं तो लड़की को दूसरे धर्म या जाति में शादी नहीं करनी चाहिए। श्रद्धा मर्डर मामले में भी मनीष ने इस तरह के कुछ वीडियो बनाए, जिनका जिक्र हमने अपनी रिपोर्ट में किया। इसके अलावा हमने अपनी रिपोर्ट में रवि भट्ट का जिक्र किया, जो अयोध्या के रहने वाले हैं लेकिन काम बिहार के लिए करते हैं। उनके शब्दों में वो बिहार को महान बनाना चाहते हैं। उनका एक वीडियो जिसमें वो एक पुलिस वाले से लगातार सवाल करते दिखते हैं कि उन्होंने चार्जशीट दायर क्यों नहीं की। पुलिस वाला जवाब देता है कि चार्जशीट दाखिल करने के लिए नब्बे दिन का समय होता है और अभी बयासी दिन ही हुए हैं, लेकिन रवि भट्ट लगातार अपने सवालों की बंदूकें दागते रहते हैं। हमने रवि से फोन पर बात की क्योंकि उनके पास हमसे मिलने का समय नहीं था। जिस समय हम बिहार में थे वे मध्य प्रदेश में थे।
रवि भट्ट भी अपनी कमाई से दो बच्चियों को पढ़ा रहे हैं। उनकी बात माने तो वीडियो बनाने के इस काम से उन्हें अच्छा खासा पैसा मिलता है। उनका YouTube चैनल भी ऐसे वीडियो से भरा हुआ है जिसमें वे सनसनीखेज और वायरल वीडियो बनाते हैं। रवि खुद को स्वतंत्र पत्रकार बताते हैं। इससे पहले वह अकाउंटेंट थे, फिर ब्लॉग्स बनाने लगे, फिर कथित स्वतंत्र पत्रकार बन गए। बिहार के इस YouTube नेटवर्क में निभा सिंह नाम की भी एक लड़की हैं, जो रिपोर्टर निभा नाम से मशहूर हैं। इन्होंने माखनलाल चतुर्वेदी यूनिवर्सिटी से मास कम्युनिकेशन किया है। निभा को हर दिन 30 से 40 कॉल्स आते हैं, जिनमें लोग उनकी मदद मांगते हैं। जब पुलिस उनकी समस्याएं नहीं सुनती, एक्टिविस्ट से भी मदद नहीं मिलती, तो लोग निभा सिंह से वीडियो बनाने के लिए कहते हैं। कुछ मुद्दों पर निभा वीडियो बनाती हैं और कुछ को मौखिक रूप से सुलझा देती हैं। बिहार में ऐसे यूट्यूबर्स का खूब बोलबाला है। लोग इनके साथ तस्वीरें खिंचवाने के लिए भीड़ लगा लेते हैं। पुलिस वाले, अधिकारी और यहाँ तक कि लोकल नेताओं के बीच इनका खौफ है, क्योंकि इनके पास सोशल मीडिया फॉलोअर्स की ताकत है। अपनी इस रिपोर्ट के लिए हमने बिहार के पुलिस वरिष्ठ अधिकारियों से भी बात की, जिन्होंने बताया कि ये लोग जानबूझकर वायरल कंटेंट बनाने के लिए पुलिस को टारगेट करते हैं। इसके अलावा कुछ एक्सपर्ट से भी हमने बात की, जिसका जिक्र हमने अपनी रिपोर्ट में किया है। इस रिपोर्ट के लिए हमें इन यूट्यूबर्स के जीवन को करीब से देखना पड़ा। इनके कई सारे वीडियोस देखे और कुछ के साथ काफी समय भी बिताया। इन यूट्यूबर्स का एक बहुत बड़ा नेटवर्क बिहार में तैयार हो रहा है, जिसमें अभी तक 100 से ज्यादा लोग हैं। इसे एक प्रोफेशन की तरह देखा जाने लगा है। यहाँ तक कि युवा पीढ़ी इसे करियर ऑप्शन की तरह भी चुन रही है। ThePrint के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी देश और दुनिया की खबरों को जानने के लिए हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को सब्सक्राइब करें।